Actress payal ghosh ने सेक्सुअल हरासमेंट के आरोप लगाने के बाद फिल्म मेकर anurag kashyap के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। आपको बता दें, अब तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। पुलिस के इस रवैये पर सवाल खड़े करते हुए रविवार को पायल घोष और उनके वकील नितिन सतपुते दोबारा थाने जाएंगे। जी हां, पायल और उनके वकील आज वर्सोवा पुलिस थाने जाएंगे, जहां आरोपी यानी कि anurag kashyap को अभी तक गिरफ्तार नहीं किए जाने को लेकर वो पुलिस से सवाल करेंगे। उनका कहना है कि जब गरीब इंसान दुष्कर्म जैसे अपराध करता है तो उन्हें पुलिस तुरंत पकड़ लेती है, लेकिन बिना किसी जांच पड़ताल के तो अब इसमें देरी क्यों? क्यों गरीब और अमीर के बीच इस तरह का फर्क किया जा रहा है? पायल ने दोबारा ट्वीट कर पीएम मोदी, अमित शाह और बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से न्याय की गुहार लगाई थी। उन्होंने ट्वीट में किया कहा, मैंने एक अपराधी के खिलाफ मामला दर्ज किया है और जो दूसरे लोग भी यही धारणा रखते हैं और मुझे ही लपेटे में लिया जा रहा है, मुझसे ही सवाल किए जा रहे हैं, जबकि आरोपी घर पर बैठकर आराम कर रहा है। क्या मुझे न्याय मिलेगा? ममता बनर्जी को टैग करते हुए वो लिखती है, मैं कोलकाता के एक सबसे प्रतिष्ठित कॉलेज की स्टूडेंट रही हूँ और मेरे पास कोई सपोर्ट नहीं है जो कोलकाता में रहते हो, जिसके पीछे कोई ड्रग पैडलर या सुसाइड के लिए उकसाने वाला छिपा हो, तो फिर ये क्या फ़र्क है? At the rate Mamata official, please जवाब दे मैडम। Next nine life की रिपोर्ट के साथ मैं हूं कनिष्का शर्मा।